तीसरा जो अहेंट फर्ज है एलेक्शन कर्मिशन क्योंको है उमिदवारों की अल्जी की चार्ज करना एलेक्शन कर्मिशन का चौता पर्द है सियासिय पार्टियों को मनुदूरी देना और इस एलेक्शन कर्मिशन का पांच्वा जो पर्द है वह एलेक्शन से मुटालिक तरादा और दर्मा यह पांच पराइज है एलेक्शन कर्मिशन के हम इन पांचों पराइज को बहुत मुटतसर में फुड़ी फुड़ी मानुबार इंजी हासित करेंगे पहला जो फर्द है उटालिक्शन कर्मिशन के फर्द होता है कि जिस इलाके में जिस वार्ड में जो बच्चे-बच्चे ऐसी हो चुके हैं जिनके उन 18 सागर उपर उसके उपर है उनके नाम की पांदराज वोटन रिस्ट में करता है यह एलेक्शन कर्मिशन का फर्द है आप देखते होगे कि हमारे आसपास के इस प्रियों में एक टै अधारा होता है पिर हम गों एलेक्शन क्रमिशन की जानिंग से एक शराफ्ती कार्ड बिटा है और उस एलेक्शन कार्ड का इस प्रियों हम एलेक्शन में ऊठ डालते वक्त कर सकते हैं बच्चों क्या आप जानते हैं अहम चीज मैं आप बताने जा रहा हूं कि आप इसके बारे में जानते हैं वो यह है कि जो राय डेम दिखार हैं ओटर्स के नामों के इंदराज के लिए मुल्क में ओटर्द बेदारी मुहीं चलाई जाती है और इस सिल्षरे में हर साल कौमी राय डेम दिखार हैं नमया जाता है कि इख दिन से सर्व वब्राधिट के जाते हैं एक कॉम्ही रायत हैं रिदगान के तोर पर माना जाता है ओतर को जारूद करने के लिए लोगों को इस सिसले में बेलार करने के लिए एक दिन मनाया जाता है वो दिन कब मनाया जाता है वो दिन याद रखें कि हर साथ सितंबर के महीने में हर साथ सितंबर के महीने के चौथे मंगल को ये दिन मनाया जाता है याद रखिया विस दिन और इस दिन आप जो है अपने नावों का इंगलाज होतर लिस्ट में कर सकते हैं दिन याद रखिया आप तो हर साल स्टमबर महीने के चौथे मोंगल को योवे राय देंदगान मनाया चाता है और इस दिन हम अगर हमारा नाव और लिस्ट में नहीं है तो हम अपना नाव और लिस्ट में या हमारे भाई बहें आज पास के जो वो ऐसे लोग जो जिनके उपरा थारा साल कोई हो चुछी है उनके नाव हम वोटर लिस्ट में इंदर्ज कर सकते हैं हर सितंबर महिने के चौटे मोंगन को यारों क्या तो आगे बाते हैं यह एलेक्शन कमिशन का पहरा फर्द है कि वोटर लिस्ट तयार करना इलेक्शन से पहले वोटर लिस्ट तो एक वो अच्छी तरह से त्यार करना इलेक्शन कमिशन कर पहर जाए और कब कराए जाए वक्त क्या रहेगा इस सारे उतना भी ताइचेबल जो है यह बनाने का इस प्यार या बनाने का काव एलेक्शन कमिशन कर पहरा है अब चुके हमारे मुल्क में कम और बेश्क उन्तीस लियास्ते हैं अब एक लिए में एक वक्त में तमाव लियास्तों में एलेक्शन करवाना यह पॉसिबल नहीं है मुझिन नहीं है तो इलेक्शन अलद अलग तारी के नहीं कर आए जाते हैं अब किस रियासते के खौसी तारी के एलेक्शन करवाना यह यह काम जो है एक बाक्ष बढ़िए कि इसलिए दिए प्रवारम करता है सारे अवकार नदूल आवकार कहें तो इसे लोग सभा पा पास साल में एक में को लोग तो इलेक्शन नियुक्ष जाए और रुज़कले पार्टियों के जरिए और आजादाना तोर पर अपने वाड में एलेक्शन में हिस्सा लेना चाहते हैं और उसे परक्राप्वार्म लगते हैं अपना अरिज़ा जो एलेक्शन कमिशन की जाने उनकी तरफ से जो जाता है उस अरिजे की जाज करने की हिमेदारी भी ऐलेक्शन का परेशन के तो उसका अरिजे की जाज की जाज की जाती है? जाकर तो नहीं आया है, उसका कोई केस तो नहीं है, उसका इंकम टेक्स के लिए रहे के नहीं है, यह सारी चीजों की चार्श जो है, वो करने है, वियार एलेक्शन को होता है। चौधा जोग सियासी पार्टियों को मनजूरी देना, कोई भी सियासी पार्टियों को मनजूरी नहीं मिलती, तब तक जो है, वो सियासी पार्टियों को एलेक्शन में हिस्ता देने का अस्तियार नहीं दिया जाता है। हर सियासी पार्टी को एलेक्शन पर्मिशन से पहले मन्जूरी देना पड़ती है, तब वो अपने उविद्वार एलेक्शन में इकड़ा कर सकते हैं। आफ्री जो इतफार पर हो है, एलेक्शन से उतार दिक तराजार है करता है। जो एलेक्शन आते हैं तो इसको हम देखते हैं हमारी आपकों के सामने हैं कि बहुत सारे तराजार जो है वो उबर कर सामने आते हैं। चियासी पार्चियों के आपसे तराजार, उमीद्वारों के आपसे तराजार, वाट के उपर से जगड़े और बहुत सारे ऐसारे मामलाद गो हैं कर सामने हैं। डो अइसे सारे तराजाँ को हग करने की जमिमेताली एलेक्शन कर संगती है। चो इलेक्षान के यह मुसार के वांच परायज हैं जिसक्र वो अमल करती है और उनका मुखसर्रा बिल्युचर्ट स्वेशन का मुखसर्द से यह होता है कि मुखमें घर अच्छे से आशानी के सार बहुस में को भी अन्याव कोई भी अंका मन्यां है पहले बच्छो एक और चीज में आप तो बताता चलू कि 1950 में जब पहली मर्थबा एलेक्शन वे थे तो उस वक्त कोई इसाइश शक्स होगा ना जिसने सबसे पहले ओड डाला हुआ होगा ना कोई इसाइश शक्स के इलेक्शन के दिन सबसे पहले ओड डालने वालवा शिक्स को था एक सवाद है कि आजा धारत के बार जब पहली मर्थबा एलेक्शन के 1950 में वो कौँ शक्स था जिसने सबसे पहले अपना बोड गर्ज किया था तो प्यारे बच्छो उस शक्स का नाव है श्याम शरन मेंगी श्याम शरन मेंगी पहले ओटर पहले हैं श्याम शरन मेंगी श्याम शरन मेंगी हमारे रून कुछ के पहले ओटर श्याम शरन मेंगी रियासते लिमाचत परदेश के रहने वाले हैं और वो भारत के पहले ओटर कहिनाते हैं 25 अक्टोबर सन 1951 में जब पहली मतनबार लोगसवा का एलेक्शन हुआ उस एलेक्शन में सबसे पहले ओटर दाले वाले शक्स का नाव शाम शरन मेंगी था बच्चो कुछ नाव आपको इसमें याद रखने हैं सबसे पहले चीफ इलेक्शन समिशनर जो है वोसु कमास से इस वक्त मवजूदा चीफ इलेक्शन समिशनर वो है सुनिर अरोगा सबसे पहले ओज़दार लेवारे शक्स शाम शरन मेंगी ये कुछ नाव आपको याद रखना है बच्चो ये कुछ चीजे इस सबसे मताली थी अब उनको सवार के पैदा होता है जो लोग सवार के इलेक्शन होते हैं उसमें स्कीतों का वड़वारा कैसे होता है तो बच्चो इस वक्त भारत में कुल 29 रियासत में हैं हर रियासत में उसका रख्वा और आबादी अलग लग लग में तो लोग सवार के पांसो तैयारीस सीटों पर एलेक्शन होता है अब ही पिछला करें आपको मानूं मुदी कमार्ण 17 में अभी पिछला अब पिछला इलेक्शन होता है अब अग्ला इलेक्शन जो है फुर्धोंदर चौथीष में को का यह 535 सीते यह कैसे तक्सिम की लाती है एक सबाद है तो बच्चों, वारे होटों जितने वी रियास्ते में उन रियास्तों की आबादी और अप्टे के हिसाब से सीटों का विक्वारा परता है। जैसे सबसे ज्यादा आबादी वाली रियास्त भारत में वो उतरपर्देश है। तो लोकसवार की सबसे ज्यादा सीटे उतरपर्देश में हैं, 80 सीटे, 80 सीटे उतरपर्देश में हैं। सबसे कम कहाँ है? गोवशती सीटे, एक सीटे गोवशती नहीं हैं। तो हमारे इस महारास्टर इस रियास्त में लोगसवाद की कुछ कितने सिपें नहीं है बच्चे अब याद रखें कि लोगसवाद की महारास्टर में तो इसकी क्लेन अग्माभी सेंपॉर्पी थे इस तरह ये सीटों का बड़्वारा किया जाता है हर रियास्त में आवादी के लिहाद से सीटों का बड़्वारा वोगसवादी किया जाता है पैर बच्चों ये सबब का आदा इससा जो है वो हमने आज यहाँ पर इस सेशन में आज कंप्लीट किया आदा इससा इंशालदा हम अगले सेशन में कंप्लीट करेंगे जो इससा हमने कंप्लीट किया जो पूरा किया जिसके बारे में हमने मालूमात हासी की मैं एक जबादा पिरा का चो इसके आस्यात कर दूस का सबख इंतिखाद्य अमन जिसके 넘्हारे में मालूमात हासीred बहुत एंप्रस्टिंग और मती मालूमाती सबख इे इसमें election commission को बारे में मालूमात दी गय abol मुट ने election करवाने an venom करिशन करिस्ट कोई DO है ऑप दो इंसरे इंसर्ट को नावजदht करने कर्मारे थी होती है हमारे अरत के पेर्वेमेश्ट रि 커질 सूबों कर देखार करने को परक्षेकों propre क程क्र सुर्फ को dream अब 2020 में जम्वरी में और सुनीर अरोड़ा नाम शक्स को अभी एलेक्शन कमिश्टर के तोर और नाज़त किया गया है सदरे जमुटिया ने शाम शर्ण में हमाले भारत के पज़े वोटर है जिनों ने सबसे तहले ओज़ दाना था जब आज़ार पारत क्वा उसवगा उस वको तकरिबंदोव अलेक्शन के कोई दनने की मुझत ऑमर जोए हुए 21 वर्स थी लेकिन बात में उसको चैंज करके 18 ब्रस यह जह जब 11 वर्स करत दिया निया बेह तो उस वक्त जो है बहुस सारे लाज़वानों गो इलेक्शन के ब आए अजित मकामिला होसे भारत दुन्या का सबसे बहाद जमोरी मूल कर दूरिया में सबसे ज्यादा हाए देहीं दकी करे इसके माल थानेता हो भूरत भारत में तो इस करें चाल अहें मालुमात मैं आपके सामने रखी इन्शाल्ला अगली वीडियो में हम इसके बार आदा ल झाल